Good afternoon all of you class. आज हम आपको आधुनिक भारत का इतिहास पढ़ाने जा रहे हैं। आधुनिक भारत के इतिहास में सबसे पहले हम लोग जिस चैप्टर की शुरुआत करते हैं वह चैप्टर है उत्तरवर्ती मुगल काल। उत्तरवर्ती मुगल काल इंग्लिश में लेटर मुगल पीरियड। ये उत्तरवर्ती मुगल काल मुगल काल से थोड़ा अलग दिखता है, हालांकि है मुगल का, काल का ही एक भाग। उत्तरवर्ती मुगल काल मुगल काल का ही एक भाग है। मुगल अर्थात जिस मुगल वंश की स्थापना बाबर ने 1526 में पानीपत के प्रथम युद्ध में दिल्ली सल्तनत के अंतिम सुल्तान बा इब्राहिम लोदी को परास्त कर उनके साम्राज्य पर अधिकार कर इस वंश की नींव डाली थी। ये बाबर के पुत्र हुमायूं, फिर अकबर, जहांगीर, फिर शाहजहां, औरंगजेब तक एक बेहतरीन ढंग से चलता रहा। मुगलों का भारतवर्ष में परचम लहराता रहा। मुगल महान कहलाते थे। इन्होंने औरंगजेब तक आते आते संपूर्ण भारत पर अधिकार कर लिया। लेकिन औरंगजेब की मृत्यु के बाद जिन बादशाहों का आगरा या दिल्ली में ताजपोशी होती है, उनके समय की स्थिति औरंगजेब के और उसके पहले के बादशाहों जैसी नहीं थी। बल्कि आश्चर्यजनक घटना है कि औरंगजेब तक मुगलों का भारत में परचम लहरा रहा है, संपूर्ण भारत पर वो अधिकार कर लेता है। और औरंगजेब के समय भारतवर्ष में 21 प्रांत होते हैं कुल मुगलों के। कितने? 21 स्टेट, 21 सूबे, 21 प्रांत पूरे भारतवर्ष में होते हैं। अकबर ने तो 15 सूबे बनाए थे, पूरे भारतवर्ष में 15 सूबे जीते थे उसने। जहांगीर तक आते आते वो 16, शाहजहां तक आते 18, लेकिन औरंगजेब तक आते आते संपूर्ण भारत पर मुगलों का अधिकार हो गया। लेकिन ये आश्चर्य है कि औरंगजेब के बाद यकायक मुगलों का इस तरह का पतन होता है कि आगे के बादशाह जो औरंगजेब की मृत्यु के तत्काल बाद वाले हैं वे बहुत ही शक्तिहीन दिखाई देते हैं। उनके बाद वाले और शक्तिहीन और उनके बाद वाले ऐसे, यानी शक्ति का ह्रास होता चला गया। एक सार्वभौम सत्ता मुगलों की, एक शक्तिशाली साम्राज्य मुगलों का, एक अखिल भारतीय साम्राज्य मुगलों का, लेकिन एकाएक ऐसा क्या हो जाता है कि मुगल एक क्षेत्रीय राज्य बन जाते हैं। औरंगजेब के तुरंत बाद मुगल पूरे भारतवर्ष के राजा नहीं रह जाते, बल्कि बड़ी तेजी से इनकी बादशाहत सिकुड़ने लगती है और आखिरकार बहादुर शाह जफर तक आते आते पूरी बादशाहत ढह जाती है और अंग्रेजों ने पूरी दिल्ली पर अधिकार कर लिया। उसी का इतिहास, इसी को यानी औरंगजेब के बाद से लेकर बहादुर शाह जफर तक इस काल को उत्तरवर्ती मुगल काल कहा जाता है।
प्रिय छात्रों, इस उत्तरवर्ती मुगल काल में लगभग नौ राजाओं ने समय समय पर सत्ता प्राप्त की, नौ बादशाहों ने सत्ता प्राप्त की और ये सत्ता डेढ़ सौ साल चलती भी रही। 1526 में स्थापित हुई सत्ता 1707 तक तो अपने चरम पर रही, लेकिन 1707 से अठारह जिसे उत्तरवर्ती मुगल काल कहा जाता है, इस समय यानी लगभग 1707 में बहादुर शाह प्रथम सत्ता में आते हैं, जो औरंगजेब के ज्येष्ठ पुत्र होते हैं, और इस बहादुर शाह प्रथम से बहादुर शाह जफर तक 1707 से अठारह तक ये डेढ़ सौ वर्ष मुगल सत्ता फिर भी चलती है। मुगलों के परचम लहराने के बाद जो कमजोर मुगल सत्ता चली डेढ़ सौ वर्ष, या उत्तरवर्ती मुगल काल कहलाया, डेढ़ सौ वर्ष तक सत्ता चल तो गई, लेकिन ये वही समय था जब मुगल साम्राज्य क्षेत्रीय राज्य बन रहा था, सिकुड़ रहा था और मुगल साम्राज्य का विघटन हो रहा था। इसी कारण मुगल साम्राज्य से अलग किया जाता है उत्तरवर्ती मुगल साम्राज्य को या उत्तरवर्ती मुगल काल को। उत्तरवर्ती मुगल काल में मैंने बताया भी लगभग नौ राजाओं ने शासन प्राप्त किया, नौ बादशाहों ने सत्ता पाई और अपने अपने ढंग से इन लोगों ने सत्ता चलाई तो जरूर, लेकिन वास्तव में ये सार्वभौम राजा नहीं थे, एक क्षेत्रीय राजा थे। और इनके समय में क्षेत्रीय शक्तियों का इस कदर उदय हुआ कि उन लोगों ने पूरे जोशो खरोश के साथ मुगल साम्राज्य पर आक्रमण कर उसको ध्वस्त कर दिया, उसको जीत लिया। यह है मुगल साम्राज्य के उत्तरवर्ती मुगल साम्राज्य। ठीक, कारण क्या था थोड़ा सा इसे भी जान लें। उत्तरवर्ती मुगल साम्राज्य के समय बादशाहों में अनुशासनहीनता थी, विलासप्रियता थी, कर्मठता नहीं थी, कामचोरी थी, या यूं कहें कार्य के प्रति, प्रशासन के प्रति, राजकाज के प्रति लापरवाही थी। एक तो ये बड़ा कारण था, और उससे भी बड़ा कारण मुझे लगता है उत्तराधिकार का युद्ध। उत्तराधिकार का युद्ध अर्थात एक बादशाह या एक सुल्तान या एक राजा के बाद दूसरा राजा कौन होना चाहिए, ये उत्तराधिकार है। पिता के बाद पुत्र, एक तरह से ये उत्तराधिकार है, है ना। ये अंग्रेजों में या कहीं ईसाइयों में, सनातन धर्मियों यानी भारतीयों में ये नियम तय था कि राजा के बाद उसका बड़ा पुत्र राजा होगा। ध्यान रहे, बड़ा पुत्र राजा होगा, ये नियम था। लेकिन तुर्कों में और मुगलों में ये इस नियम का घोर अभाव था, अर्थात उनमें ये नियम तय नहीं थे कि बादशाह के बाद कौन सा पुत्र उनका या भाई या क्या कौन से रिश्तेदार उनके राजा होंगे, उत्तराधिकार का कोई नियम तय नहीं था। ये बहुत बड़ा कारण था, ये बहुत बड़ा मिस्टेक था मुगलों में, और इसी तरह से तुर्कों में अर्थात सुल्तान की वंशावलियों में भी बहुत बड़ा मिस्टेक था कि उत्तराधिकार का नियम तय न होने के नाते एक बादशाह के मृत्यु के बाद या एक बादशाह की सत्ता छोड़ देने के बाद अगले जो भी उनके वारिस होते थे, उनके पुत्र, भ्राता, जामाता जो भी होते थे, प्रत्येक अपने आप को बादशाह, सुल्तान या राजा मानकर चलता था।
और इस कारण से होता क्या था? इस कारण से होता था उत्तराधिकार का युद्ध, यानी एक भयंकर संघर्ष होता था। प्रत्येक लोग अपने आप को मानते थे मैं बादशाह हो सकता हूं, नियम तो कोई था नहीं। भारतीयों में या अंग्रेजों में नियम था तो लोग बड़ा पुत्र राजा होगा, यानी उनके जितने भाई थे माइंड मेकअप थे पहले से कि बड़े भाई राजा होंगे, हम उनके साथ राजा होंगे, ये माइंड मेकअप थे। उनके लिए विशेष किंचित प्राय छोड़ दिया जाए, इन नियमों का उल्लंघन हुआ हो तो ऐसा नियम का उल्लंघन नहीं होता था। प्रत्येक लोग माइंड मेकअप होते थे, इससे बड़े पैमाने पर उत्तराधिकार का संघर्ष टल जाता था। लेकिन यहां देखेंगे तो हमेशा उत्तराधिकार का युद्ध होता था। बाबर के बाद उनके बेटों में उत्तराधिकार का युद्ध तो नहीं हुआ, लेकिन हाँ ये कहे कि बाबर की मृत्यु के बाद उनमें कहीं ना कहीं इस तरह का संघर्ष अवश्य था राज्य प्राप्ति के लिए। अकबर अकेले थे और उन्होंने अपने पिता के खिलाफ उत्तराधिकार की कोई लड़ाई लड़ी भी नहीं। शायद ये भी कारण हो सकता है कि हुमायूं की समय से पहले मृत्यु हो चुकी थी। लेकिन आप देखेंगे जहांगीर यद्यपि राज्य प्राप्ति के लिए तो नहीं लड़े थे, लेकिन बगावत वो भी किए थे, बगावत की नींव डाले थे। और उनके आगे देखेंगे शाहजहां अपने भाइयों को मारकर ही सत्ता प्राप्त करते हैं। औरंगजेब यह तो मुगल इतिहास का सबसे भयंकरतम युद्ध लड़ करके अपने सभी भाइयों को जंग मैदान में परास्त कर उनकी हत्या कर सत्ता प्राप्त करता है औरंगजेब। और जो कार्य औरंगजेब ने किया, औरंगजेब की मृत्यु के बाद वही कार्य उनके पुत्रों ने किया। तो ये जो उत्तराधिकार का युद्ध होता था, इससे मुगलों में धन, जन और उनकी प्रतिष्ठा की बड़ी हानि होती थी। किसी के परिवार में लड़ाई झगड़ा बराबर होता रहे तो पद प्रतिष्ठा में हानि होती है कि फला का घर तो केवल लड़ाई झगड़े वाला घर है। तो इस तरह से सब प्रतिष्ठा की हानि होती है, धन भी हानि होती है और उसमें तमाम लोग मारे जाते थे, जन भी हानि होती है। तो ये उत्तराधिकार का युद्ध जो है ये मुगलों को बहुत हानि पहुंचाता था, अशांत कर देता था। उसमें धन धान्य भी बहुत खर्च होते थे और उनकी प्रतिष्ठा में भी कमी आती थी। ठीक, अब तो समझ गए उत्तराधिकार का युद्ध और साथ ही साथ अनुशासनहीनता, विलासप्रियता और राजकाज के प्रति लापरवाही, ये दो चीजें थी जो मुगलों के बड़ी तेजी से पतन होने में बहुत बड़ा कारण बनी। दो चीजें। इसके बाद अब हम लोग चलेंगे उत्तरवर्ती मुगल काल के राजाओं की तरफ। ठीक, और यहां थोड़ा सा हम जान लें, औरंगजेब सबसे बड़े भूभाग का शासक हुआ, बादशाह हुआ भारत में, यानी पूरा भारत लगभग उसने जीत लिया था। बादशाह आजम अकबर ने दक्षिण भारत पर हमला तो किया था, लेकिन पूरे दक्षिण भारत को वे अपने राज्य में नहीं मिला पाए थे। शाहजहां, जहांगीर और शाहजहां के समय भी ऐसा होता है। बड़ी शिद्दत के साथ शाहजहां ने अहमदनगर को मुगल साम्राज्य का अंग बनाया, लेकिन औरंगजेब तक आते आते संपूर्ण दक्षिण भारत मराठों को छोड़कर संपूर्ण दक्षिण भारत जीत लिया गया, मुगल साम्राज्य में मिला लिया गया था। इसमें बहमनी साम्राज्य के सभी अंग, बीजापुर, गोलकुंडा, अहमदनगर तो पहले से ही ये सारे के सारे ध्वस्त हो चुके थे, मुगल साम्राज्य के अंग बन चुके थे, अभी मराठे नहीं बने थे। तो औरंगजेब के समय तक मुगलों में, मुगलों के भारतवर्ष में 21 प्रांत थे, यानी संपूर्ण भारत मुगलों का अधीन था, उनकी अधीनता में था संपूर्ण भारत, 21 प्रांत थे।
इसके पहले मैंने शायद बताया होगा, शिवाजी से टक्कर लेने के चक्कर में आखिरकार ये औरंगजेब दक्षिण भारत गए और दक्षिण भारत जाने के बाद ये फिर वहां से लौट नहीं सके और लगातार इनकी लड़ाइयां इस दक्षिण भारत में चलती रही, लगातार लड़ाइयां चली। आखिरकार 3 मार्च 1707 में औरंगजेब की अहमदनगर के औरंगाबाद में मृत्यु हो गई। तिथि याद रखिएगा, 3 मार्च 1707 में औरंगजेब की अहमदनगर में मृत्यु हो गई और उनकी मृत्यु के बाद उनके शेष बचे तीन पुत्रों में उत्तराधिकार का युद्ध हुआ। मैंने अभी थोड़ी देर पहले आप लोगों को बताया कि जो औरंगजेब ने किया था वैसा ही उनके पुत्रों ने भी किया, यानी उनके पुत्रों में हुआ उत्तराधिकार का युद्ध। पुत्रों में जो उत्तराधिकार का युद्ध हुआ, उस उत्तराधिकार के युद्ध में उनके शेष बचे तीन पुत्र थे, थे तो चार और उससे भी ज्यादा, लेकिन औरंगजेब की नीतियों का धुर विरोधी जो शाहजादा अकबर था वो पहले ही मारा जा चुका था और इसी का पीछा करते वो दक्षिण भारत गए भी थे। संभाजी की हत्या की, उनके राज्य को हथिया लिया, फिर बहमनियों से, बहमनी साम्राज्य के अंगों से भिड़ा, ये सारा कुछ हुआ। तो शाहजादा अकबर तो पहले ही मर चुका था, तीन पुत्र बचे थे, मुअज्जम, आजम और कामबख्श। उनके तीन भाई बचे थे, और सॉरी तीन भाई जो बचे थे, इन लोगों में उत्तराधिकार का बहुत जबरदस्त जंग हुआ, उत्तराधिकार का जंग हुआ। इसमें एक चीज मैं और यहां क्लियर करना चाहूंगा, यही क्लियर कर दूं तो ज्यादा अच्छा होगा। जो उत्तराधिकार की लड़ाई की बात इसमें हो रही है, किसी स्टूडेंट ने मेरे व्हाट्सएप पे मैसेज भेजा था कि सर जो औरंगजेब के 21 प्रांत थे उनमें से उनके तीनों पुत्र में कितने कितने प्रांत बांटे गए, इसको भी समझा दीजिएगा। तो बेटे मैं बिल्कुल अभी समझा दूंगा, आपने पूछा है तो मैं बताऊंगा जरूर, लेकिन एक चीज मैं आपसे और भी कहना चाहूंगा। उस व्हाट्सएप में मैंने उस बच्चे को भी मैसेज भेज दिया है कि इसे मैं बता दूंगा, आपने पूछा है, लेकिन ये जो आपने पूछा है ये SSC के स्तर का नहीं है, ये PCS के स्तर का क्वेश्चन है, है ना, कि औरंगजेब ने जो वसीयतनामा किया अपने पुत्रों को, क्यों किया? ताकि उनमें उत्तराधिकार की लड़ाई ना हो। औरंगजेब ने अपने पुत्रों को जो वसीयत किया उनमें प्रांतों का बंटवारा कर दिया ताकि उनमें उत्तराधिकार की लड़ाई न हो। ये कितने कितने किसको मिले थे मैं अभी बता दूंगा, ठीक, लेकिन इतना मैं जरूर आप लोगों से बताना चाहूंगा, ये PCS का क्वेश्चन है, इसमें बताऊंगा भी। और आप क्या कर रहे हैं, PCS की पढ़ाई नहीं, आप कर रहे हैं SSC की पढ़ाई, है ना। तो SSC की पढ़ाई कर रहे हैं और PCS का क्वेश्चन पूछ रहे हैं, तो आप अपने स्तर पर रहेंगे तो वहां ज्यादा अच्छा करेंगे। SSC में के स्तर के क्वेश्चन आपको हम बता ही रहे हैं उसका आंसर, और PCS का क्वेश्चन भी अगर आपने पूछा तो मैं उसे भी बताऊंगा। लेकिन एक जरूर सलाह दूंगा कि तो फिर यहां PCS स्तर का क्लास चलने जा रहा है। मैं स्वयं इतिहास और राजनीति शास्त्र यानी पॉलिटी दोनों PCS स्तर लोअर यानी समीक्षा अधिकारी और लोअर स्तर का जो है मैं यहाँ पढ़ाऊंगा। तो हमारी आप लोगों से अपील है कि अगर आप PCS स्तर के क्वेश्चंस जानने के इच्छुक हैं और लोअर या समीक्षा अधिकारी या PCS स्तर की पढ़ाई करना चाहते हैं, तैयारी करना चाहते हैं, तो उस अवसर पर आप आकर के अवश्य TheScholar ज्वाइन करें। मैं आपको कम से कम दो विषय तो इसमें इस स्तर का पढ़ाऊंगा और मैं पूरी आशा करता हूं कि प्रत्येक लोग उस स्तर का आपको पढ़ाएंगे। जब लिख दिया जाएगा कि SSC, सॉरी, जब लिख दिया जाएगा कि लोअर सबऑर्डिनेट, समीक्षा अधिकारी, PCS इस स्तर का क्लास है, तो उस स्तर का पढ़ाया भी जाएगा। आप उस स्तर पर आइए, हम आपको पढ़ाएंगे, आप पूरी पढ़ाई वहीं पाएंगे। अगर आप तैयारी करना चाहते हैं तो आपका स्वागत है, आप अवश्य TheScholar के उस चैनल को खरीदिएगा, ठीक। लेकिन अभी आप SSC स्तर पर पढ़ रहे हैं तो इसी नाते हम आपको SSC स्तर के क्वेश्चन ही बताते हैं, ठीक। आपने जो क्वेश्चन पूछा वो PCS स्तर का है, वो SSC स्तर का है नहीं, तो मैंने SSC बताया, PCS आपने पूछा मैं उसे भी बता दे रहा हूं। लेकिन तैयारी अगर करना चाहेंगे तो वहां TheScholar के लोअर माध्यमिक से लोअर के चीजों को, PCS स्तर के चीजों को और समीक्षा अधिकारी के चीजों को अवश्य खरीदिएगा। चलिए हम बता ही देते हैं। देखिए मैं तो वैसे अभी तुरंत आगे चला चला जाता कि फिर इनका नाम वगैरह वगैरह वगैरह, लेकिन मैं पहले औरंगजेब का वसीयतनामा बता देता हूं। जरूर इसमें दस मिनट लगेगा, लेकिन मैं बताऊंगा जरूर। जान लीजिए, औरंगजेब ने अपने वसीयतनामा में अपने तीनों पुत्रों में इक्कीस प्रांत का यानी संपूर्ण भारत का विभाजन कर दिया, ठीक। इक्कीस प्रांत का जो विभाजन कर दिया उसमें उन्होंने किया क्या, औरंगजेब का वसीयतनामा जो हुआ उसको ऐसे जान लीजिए। अपने मरने से पहले औरंगजेब ने अपने बच्चों के नाम वसीयत लिखी, और वसीयत लिखी क्यों? ताकि इनमें उत्तराधिकार का युद्ध टाला जा सके, ठीक। इसलिए उसने अपने सबसे बड़े पुत्र, औरंगजेब के कितने पुत्र थे? तीन पुत्र थे। इस समय औरंगजेब के तीन पुत्र थे, औरंगजेब के तीन पुत्र थे। इससे पहले वाले शाहजादा अकबर मारे जा चुके थे, तो तीन पुत्र यहां बचे थे। नाम क्या था इन लोगों का, देख लीजिए। नंबर एक, पहला जो सबसे बड़े पुत्र इसमें बचे थे उनका नाम था मुअज्जम। दूसरे जो पुत्र थे उनका नाम था आजम, और तीसरे जो पुत्र थे उनका नाम था कामबख्श। ये तीन पुत्र थे, ठीक। वसीयतनामा में औरंगजेब अपने 21 प्रांत किस प्रकार बांटता है ये देख लीजिए। मुअज्जम को उसने 12 प्रांत दिए, बारह प्रांत पाए। कितने? बारह प्रांत। इसकी राजधानी दिल्ली होनी थी। ये बारह प्रांत में से देख लीजिए ये हुए। अब देखिए आजम, आजम को उन्होंने क्या क्या दिया? सात प्रांत पाए। ठीक, इनमें आगरा, मालवा, गुजरात, आगरा, मालवा, गुजरात और दक्षिण के चार सूबे, ठीक, ये इनको मिलना था। और कामबख्श को दो प्रांत, कामबख्श को दो प्रांत, वो थे बीजापुर और हैदराबाद, ये दो प्रांत। समझ लीजिएगा कायदे से, आपका क्वेश्चन यही था। ठीक, 21 प्रांतों में से ये जो 12 प्रांत मुअज्जम शाह को मिले, सात प्रांत इसमें से इन्हें मिला और नौ प्रांत कामबख्श को मिला। इतने प्रांत जो है ये बांटे गए। जोड़ लीजिए, बारह आठ बीस एक इक्कीस, इक्कीस प्रांत कुल इस समय थे। नीचे आप लिख सकते हैं नोट, और नोट में आप लिख सकते हैं इस समय औरंगजेब के कुल 21 प्रांत थे, कुल 21 प्रांत थे, इसमें से इस तरह बंटवारा हुआ। आगे अब जान लीजिए, ये जो 21 प्रांत थे इसमें से इन लोगों में बंटवारा तो कर दिया गया। अब मैं लगे हाथ इसी के बता दूं, जो वसीयतनामा लिखा गया वो वसीयतनामा इनके किसी बेटे ने माना नहीं। कैसे मानेंगे? ये अपने पिता की माने थे? बिल्कुल नहीं माने थे, तो इनके बेटे भी इसको माने नहीं। और जैसे ही औरंगजेब की 3 मार्च 1707 में मृत्यु हुई, प्रत्येक राजकुमार ने अपने आप को बादशाह घोषित करना शुरू कर दिया। मैंने बताया ना, यही बहुत बड़ा कारण था इन लोगों में उत्तराधिकार के युद्ध का होना, यह बहुत बड़ा कारण था। इस समय जिस समय की औरंगजेब की मृत्यु हुई, इनके बड़े बेटे मुअज्जम शाह अफगानिस्तान के जमरूद में थे, जमरूद में, और इनके मझले बेटे ये यहां पर हैदराबाद में थे, छोटे बेटे कामबख्श जो थे बीजापुर में थे। ठीक, तीनों लोगों ने अपने आप को तुरंत बादशाह घोषित करना शुरू कर दिया तत्काल। और बड़ी तेजी से भारतवर्ष की तरफ बढ़ा मुअज्जम शाह, और मुअज्जम शाह ने आगे बढ़ते हुए अपने बेटे अजीमुस्सान को आदेश दिया कि वो तुरंत आगरा पर अधिकार कर ले। दिल्ली पर अधिकार था ही, आगरा पर भी अधिकार कर लिया गया। और जब ये मुअज्जम शाह दिल्ली आ गए, आगरा पहुंच करके इन्होंने आखिरकार आजम शाह पर आक्रमण करने की योजना बनाई। और उधर आजम शाह भी हैदराबाद से आगरा की तरफ बढ़े और आगरा के समीप वहीं राजस्थान में एक स्थान है जजाऊ, जजाऊ के मैदान में उन्होंने अपना सैनिक शिविर लगा दिया। दोनों सेनाओं में अंततः लड़ाई हुई और इस जजाऊ के मैदान में मुअज्जम शाह ने बुरी तरह से अपने छोटे भाई आजम शाह को परास्त किया। इसमें आजम शाह के दो बेटे भी मारे गए, दो बेटे भी घायल हुए, बाद में वो मृत्यु को प्राप्त हुए। आजम शाह भी युद्ध में हार गए और उन्हें मुअज्जम शाह यानी बड़े भाई ने मौत के घाट उतार दिया। तो आजम शाह का खेल तो खत्म हो गया, बचे कामबख्श। और कामबख्श को जाकर के बीजापुर के युद्ध में मुअज्जम शाह ने अपने छोटे भाई कामबख्श को युद्ध में परास्त कर दिया और उनकी हत्या कर दी। इस प्रकार दोनों भाइयों की हत्या कर देने के बाद इस व्यक्ति ने संपूर्ण मुगल साम्राज्य पर अधिकार कर लिया, अपने पिता की वसीयतनामा को दरकिनार कर दिया। ठीक, ये उत्तराधिकार की लड़ाई हुई। इस उत्तराधिकार के युद्ध में जीत जाने के बाद इसने बहादुर शाह के उपाधि के साथ स्वयं को मुगल ताजपोशी का मालिक बना लिया। ठीक, मुगल ताजपोशी के मालिक हो गए। और उसके बाद फिर हम लोग देखते हैं कि जब ये मुगल ताजपोशी मिल गई तो अगला काम होता है कि फिर सर ये ये नाम इनका मुअज्जम शाह और हो क्या गए बहादुर शाह। ठीक, बहादुर शाह की उपाधि शाह ए बेखबर दी गई है। क्यों? देखिए, बहादुर शाह शासन सत्ता में आए तो क्योंकि वो मूलतः एक मिलनसार प्रवृत्ति के व्यक्ति थे और उदार भी थे। उन्होंने अपने साम्राज्य को एक बड़ा आधार देने के लिए एक बेहतरीन ढंग से काम करना शुरू किया। जैसे इन्होंने मराठों, राजपूतों, सिखों से अच्छे संबंध बनाए। थोड़ा सा इसको जान लीजिए, मराठों से क्या अच्छे संबंध बनाए। अच्छे संबंध का मतलब यह है कि ये चाहते थे कि मराठों में उत्तराधिकार की लड़ाई हो जाए। कैसे? इस प्रकार कि संभाजी पकड़ करके पन्हाला के किले में बंद कर दिए गए थे, बाद में उनकी हत्या हो गई और हत्या हो जाने के बाद उनके पुत्र साहू जी और उनकी माता यशुबाई, ये दोनों लोग अभी तक मुगलों के कैद में थे। ठीक, औरंगजेब की जब मृत्यु हो गई तो बहादुर शाह ने तुरंत आदेश दिया कि साहू जी को छोड़ दिया जाए। मराठों से संबंध बता रहा, साहू जी जैसे ही छूटे ये वहां पहुंचे और अपनी चाची सरकार ताराबाई से इन्होंने अपने उत्तराधिकार की मांग की कि मुझे छत्रपति होना चाहिए। हालांकि ताराबाई मानी नहीं, लड़ाई हुई और साहू जी मराठा साम्राज्य के छत्रपति बनने में कामयाब हुए। तो ये, ये इनसे मराठों से संबंध है। राजपूतों देखिए, राजपूतों में इस समय राजपूताना के दो राजा प्रसिद्ध थे। एक होते थे सवाई जयसिंह, आमेर के राजा, यानी जयपुर के राजा। आमेर की राजधानी जयपुर है, तो वहां के राजा जो थे सवाई जयसिंह, और एक थे मारवाड़ के राजा अजीत सिंह, इन लोगों पर प्रारंभ में उसने एक बेहतरीन दबाव बनाने की कोशिश की, लेकिन जब दबाव नहीं बना तो इन लोगों से संधि कर ली बहादुर शाह ने। ये देखिए, ठीक इसी तरह से उसने जाटों से, सिखों से, अन्य सभी लोगों से अच्छे संबंध बना लिए। भरतपुर के जाट, इन लोगों से भी अच्छे संबंध बनाए। सिखों से देखिए, सिख लंबे समय से मुगलों के शत्रु होते आ रहे थे और औरंगजेब से तो सिखों के दसवें गुरु से लगातार जबरदस्त लड़ाई चली थी, लेकिन इस लड़ाई को बहादुर शाह ने पूरी तरह से समाप्त कर दिया। सिख गुरु गोविंद सिंह को उसने दरबार आमंत्रित किया और बुलाकर उन्हें बेहतर ढंग से उनका मान सम्मान किया, उन्हें पांच हजार की मनसबदारी दी, खिलियत भेंट की, उन्हें सम्मानित किया और अपना मित्र बना लिया। मराठों से अच्छा संबंध उन्होंने बना लिया। ठीक, लेकिन एक चीज और जान लीजिए, एक चीज वो ये थी कि जिस समय सिखों के दसवें गुरु गोविंद सिंह की मृत्यु हो गई, तो मृत्यु हो जाने के बाद जो अगला सिखों का लीडर हुआ, नेता हुआ, उसका नाम था बंदा बहादुर। और बंदा बहादुर या बंदा बैरागी से मुगलों से फिर संबंध खराब हो गए और बंदा बहादुर ने आगे बढ़ते हुए तमाम सिख क्षेत्रों और मुगल क्षेत्रों पर अधिकार कर लिया। और इस अधिकार कर लेने के नाते बहादुर शाह ने अब स्वयं बंदा बहादुर के खिलाफ कार्रवाई के इस अंजाम का नेतृत्व किया। जिस समय बंदा बहादुर से युद्ध चल रहा था, क्योंकि तिरसठ साल की उम्र में तो इन्होंने सत्ता पाई थी, है ना, तिरसठ साल की उम्र में, और अब ये उम्रदराज हो चुके थे, लगभग सत्तर साल के करीब में हो चुके थे। इस स्थिति में आखिरकार इनकी जंग मैदान में तबीयत खराब हुई, मारे नहीं गए, नहीं किसी सेना ने इन पर हमला किया, जंग मैदान में इनकी तबीयत खराब हुई और तबीयत खराब होने से अंततः वहीं पर इनकी मृत्यु हो गई। ठीक, एक चीज और इसमें कहा जाता है, सिडनी ओवन नाम का एक विद्वान इनको कहता है, यह अंतिम मुगल बादशाह थे जिनके बारे में कुछ अच्छे शब्द कहे जा सकते हैं। किसने लिखा है? Sydney Owen. ये सिडनी ओवन कहता है अंतिम मुगल बादशाह एक ऐसा है जिनके बारे में कुछ अच्छे शब्द कहे जा सकते हैं। वैसे ये बहुत कार्यकुशल नहीं थे, ये दरबार में बैठे बैठे ऊंघते थे, झपकी लेते थे, अपने कार्यों से बहुत लापरवाह रहते थे। इसी कारण मुगलों के एक छुप कर लिखने वाले इतिहास जिनका नाम होता था खफी खां, खफी खां ने इन्हें शाह ए बेखबर कहा है। क्या कहा है? शाह ए बेखबर खफी खां ने इन्हें कहा है। और सिडनी ओवन ये कहते हैं ये अंतिम बादशाह है जिसके बारे में कुछ अच्छे शब्द कहे जा सकते हैं। किसने कहा? सिडनी ओवन ने। ठीक, तो इनको उपाधि खफी खां ने दिया साहेब बेखबर। सिडनी ओवन कहता है कि अंतिम मुगल बादशाह जो अच्छा हो सकता है, अच्छा कहा जा सकता है। ठीक, और मराठों सिखों से संबंध के बारे में मैंने बताया। और आखिरकार सिखों से युद्ध, बंदा बैरागी से युद्ध के समय ही जंग मैदान में तबीयत खराब हुई और उनकी मृत्यु हो गई।
ये रहे आपके पहले बादशाह बहादुर शाह प्रथम। मैंने शुरुआत में ही बता दी है, 1707 से अठारह तक उत्तरवर्ती मुगल काल है। बहादुर शाह प्रथम 1707 में सत्तासीन होते हैं से लेकर बहादुर शाह जफर तक ये नौ बादशाहों का शासनकाल है, एकदम लड़खड़ाता हुआ चला है। तो बहादुर शाह की कहानी ये रही, आपके सामने नोट्स भी है, ये आपके सामने आपके उस पर जो कुछ अच्छे ढंग से बताना था वो बताया भी। हाँ, आपने एक PCS स्तर का क्वेश्चन पूछा था कि किसको कितना मिला, तो बारह, सात और दो ये तीनों पितरों को यानी मुअज्जम, आजम और कामबख्श को मिला था। आइए हम लोग देखते हैं अब इसके बाद अगले बादशाह के बारे में। नेक्स्ट, ठीक ना, अगला बादशाह जो होता है जहांदार शाह। ध्यान दीजिएगा, जंग मैदान में तबीयत खराब होने से मृत्यु हो गई बहादुर शाह प्रथम की, तो इनके पुत्रों में भी वही हुआ जो इन्होंने अपने भाइयों के साथ किया था, इनके पुत्रों में भी वही हुआ। इस समय जहांदार शाह चार भाई थे, यानी बहादुर शाह प्रथम के कितने पुत्र थे? चार, जहांदार, अजीमुसान, रफी उसान और जहान शाह। यानी ये तीन भाई और थे, जहांदार तो मान लीजिए थे ही, इनके तीन भाई और थे, है ना, तीन भाई और थे, ये बेचारे भी जंग में मारे गए और तीनों का नाम था अजीमुसान और रफी उसान और उसके बाद है जहान शाह। ये तीन भाई हैं। जैसे ही बादशाह आजम बहादुर शाह की मृत्यु हुई, इन तीनों भाइयों ने उनकी अंत्येष्टि नहीं की, बल्कि उनको वहीं छोड़कर तेल में रखकर दस सप्ताह तक उनकी अंत्येष्टि नहीं किया। दस सप्ताह तक वे कब्र में नहीं जा सके, अंत्येष्टि नहीं हो सकी, बल्कि उनको छोड़कर पिता की लाश को इनके जहांदार से लेकर शेष तीन पुत्र अजीम उस्सान, रफी उस्सान और जहान शाह, तीनों ने आपस में भयंकर उत्तराधिकार का जंग किया, पिता की अंत्येष्टि भूल गए। हालांकि इसमें बड़े बेटे जहांदार ने विजय पाई। अपने शेष तीनों भाइयों के कत्ल करने के बाद इन्होंने दिल्ली की सत्ता प्राप्त कर ली और यह उत्तरवर्ती मुगल काल के दूसरे शासक थे। इनका शासनकाल 1712 से 1713, देख रहे हैं एक साल का शासनकाल है। क्या क्या घटित होता है इनके शासनकाल में पहले जान लीजिए। इनको, इनके वजीर का नाम होता था जुल्फिकार खां। क्यों ये वजीर बने? क्योंकि इसी वजीर की वजह से, इसी जुल्फिकार खां की मदद से जहांदार शाह ने सत्ता पाई थी। तो जुल्फिकार खां की मदद से जब सत्ता पाई, तो जब सत्ता पा गए और बादशाह बन गए, तो उस एहसान में जुल्फिकार खां को वजीर बना दिया। समझ में आया? चलिए अगला जान लीजिए। तो जुल्फिकार खां ने क्या किया, सारी सत्ता अपने हाथ में ले ली। क्यों? क्योंकि ये बड़े लंपट बादशाह थे। देखिए इनकी उपाधि भी लंपट मूर्ख की है। किसने दिया है? खफी खां ने।
खफी खां वही जिसकी चर्चा भी पहले हुई है, खफी खां ने ये उपाधि दी है लंपट मूर्ख की। क्यों? क्योंकि ये एक ऐसे बादशाह थे जो अपने काम धाम से बहुत लापरवाह होकर के भोग विलास में लगे रहते थे। ये हमेशा भोग विलास में लगे रहते थे। इसी नाते सत्ता की सारी चाबी जुल्फिकार खां के हाथ थी और जुल्फिकार खां ने अपने एक चाटुकार सुभग चंद को सारी की सारी सत्ता का प्रशासन दे दिया था। तो मुख्य प्रशासक कौन हो गया? सुभग चंद। ध्यान देते जाइएगा, लंपट मूर्ख जो खफी खां इनको कहे, क्यों कहे? क्योंकि ये भोग विलास में हमेशा लगे रहते थे, शासन पर ध्यान नहीं देते थे। सत्ता इन्होंने पाया अपने वजीर जुल्फिकार खां की मदद से, इसीलिए इन्होंने जुल्फिकार को वजीर बनाया और जुल्फिकार खां ने शासन की सारी प्रशासन जो है सुभग चंद को दे दिया, यानी मुख्य प्रशासक हो गया सुभग चंद। बादशाह आजम क्या करते थे? बादशाह आजम इस कदर भोग विलास में लगे रहते थे कि ये दिल्ली की एक वेश्या लाल कुमारी पर लट्टू रहते थे, है ना। दिल्ली के एक वेश्या को इन्होंने अपनी प्रेमिका बना लिया था, उनका नाम था कहीं कहीं मिलता है लाल कुंवरी और कहीं कहीं मिलता है लाल कुमारी। इसी कारण शासन सत्ता पर लाल कुमारी का सबसे अधिक प्रभाव था। ठीक, लाल कुमारी जो कि दिल्ली की एक वेश्या थी, इन पर सबसे ज्यादा आसक्त रहते थे जहांदार शाह, इसलिए वो उनकी प्रेमिका हो गई और लाल कुमारी का इसी कारण शासन सत्ता पे सबसे अधिक प्रभाव रहता था। इनके समय देखिए घटनाएं क्या क्या घटी, जान लीजिए। क्योंकि इनको तो लाल कुमारी से फुर्सत नहीं मिलती थी, अपने भोग विलास से फुर्सत नहीं मिलती थी, शासन सत्ता की पूरी चाबी वजीर जुल्फिकार खां के हाथ थी। अब जुल्फिकार खां ने शासन को एक बेहतर ढंग से चलाने की कोशिश की कि फिर भी कोई बात नहीं है, शासन सत्ता को ठीक ढंग से चलाया जाए, इसलिए उसने आमेर के राजा सवाई जयसिंह को मिर्जा की उपाधि दिलवाई, है ना, उनको अपना मित्र बना लिया और उन्हें मालवा की जागीर भी दिलवाई बादशाह से। साथ ही मारवाड़ के राजा जय सिंह को महाराजा की उपाधि दिलाई, है ना, इनको महाराजा की उपाधि और इनको मिर्जा की उपाधि। ठीक, सवाई जयसिंह को मिर्जा की उपाधि और इधर महाराजा की उपाधि मारवाड़ के राजा को दी। ठीक, इस तरह से यहां ये जयसिंह नहीं बल्कि अजीत सिंह होना चाहिए, ये होना चाहिए अजीत सिंह, मिसप्रिंट हो गया है, इसको थोड़ा ध्यान दीजिएगा, है ना। अजीत सिंह, अजीत सिंह को महाराजा की उपाधि दी और गुजरात में जागीर दिलवाई। दो काम किया था इसने, अर्थात पूरे राजपूताना को अपना मित्र बना लिया। ठीक, ये सारी चीजें जुल्फिकार खान ने की थी। लेकिन जब बादशाह आजम ही हमेशा नशे में चूर रहेंगे, बादशाह आजम ही जब काम धाम नहीं करेंगे तो कोई कितना संभालेगा। इन परिस्थितियों में फारूक सियर जो इनका जहांदार का भतीजा था और अजीम उसान का पुत्र था, फारूक सियर जो दिल्ली के सीमाओं पर चक्कर काटता था, उसने देखा कि शासन सत्ता बिल्कुल अस्त व्यस्त हो गई है, इसलिए उसने दिल्ली के एक अमीर गुट यानी मुगल दरबार के एक अमीर गुट से संबंध बना लिया। वो अमीर गुट था हिंदुस्तानी गुट। मैं अभी आगे बताऊंगा। दरबार में तीन गुट होते थे, ईरानी, तुरानी, हिंदुस्तानी। तो हिंदुस्तानी गुट की मदद से इस फारूक सियर ने एक दिन जहांदार शाह पर आक्रमण कर दिया। मुगल महल पर यकायक हुए आक्रमण में जो महल रक्षक सेना थी वो तितर बितर हो गई। ये भी लाल कुमारी का हाथ पकड़कर भागने लगे। खफी खान ने इसी नाते इनको लंपट मूर्ख लिखा है। यही कारण है कि जब सेना हार गई तो ये लाल कुमारी का हाथ पकड़कर भागने लगे, अपने अकेले नहीं भागे कि घोड़े चढ़कर भाग जाएं, दूसरी सेना लेकर आए। हाथ पकड़कर भागते भागते ज्यादा दूर नहीं भाग पाए तो धान के एक खेत में छुप गए। और इन सारी घटना को फारूक सियर देख रहा था। उसने पहुंचकर लाल कुमारी समेत जहांदार शाह का कत्ल कर दिया और मुगल बादशाह पर अधिकार कर लिया। इस प्रकार अपने लंपट मूर्ख होने के कारण जहांदार शाह 1712 से 1713 एक वर्ष के शासनकाल में मार डाले गए, इनकी सत्ता का अंत हो गया। ठीक, ये आपके सामने इनकी उपाधि, वजीर और सारा कुछ आपके सामने है। कहानी जो है वो यही है। यहाँ अजीत सिंह होना चाहिए। चलिए हम लोग अगला नेक्स्ट इसके बाद देखते हैं। फारूक सियर जो सत्ता में आते हैं इनके समय क्या क्या होता है। तीसरे बादशाह आ गए, जहांदार शाह के भतीजे थे फारूक सियर। यहां इनको घृणित कायर की उपाधि दी गई। बहुत बड़े कायर थे। ये भी उपाधि इनको खफी खां ने ही दिया है, है ना, खफी खां द्वारा दी गई ये भी उपाधि है। चलिए यहां खफी खां द्वारा इनको ये उपाधि दी गई। देखिए इनके समय की घटनाएं क्या क्या है। इसमें से महत्वपूर्ण घटनाओं में सबसे मैंने पहले बताया दरबारी गुटबाजी चरम पर हो गई। दरबारी गुटबाजी अभी अभी थोड़ी देर पहले हमने बताया कि मुगल दरबार में इस समय अमीरों के तीन गुट होते थे, ईरानी, तुरानी, हिंदुस्तानी। ये वाली बात जो है, है ना, दरबारी गुटबाजी जो चरम पर हुई तो इसकी बात मैं कर रहा हूं। इस समय मुगल दरबार में अमीरों के तीन गुट होते थे, अमीरों के तीन गुट इस समय दरबार में होते थे, ठीक। और तीनों गुट में जो है आपस में प्रतिस्पर्धा भी होती थी। पहला गुट होता था ईरानी गुट और दूसरा गुट है तुरानी गुट और तीसरा गुट था हिंदुस्तानी गुट। ये तीन गुट होते थे। ठीक, जुल्फिकार ईरानी गुट थे तो तो अब खत्म हो गए, समाप्त हो गई उनकी शासन सत्ता, मार डाले गए बाद में। तुरानी गुट, इसमें निजामुल मुल्क होते थे, इसी ने दक्षिण भारत में हैदराबाद राज्य की स्थापना की। और हिंदुस्तानी गुट, इसमें सैयद बंधु होते थे। सैयद बंधु कौन कौन थे ये? अब्दुल्ला खां और दूसरे थे हुसैन अली खां। देखो ये जो है गुट होते थे। ठीक, फर्रुखसियर ने इसमें से हिंदुस्तानी गुट का सहयोग पाया। दरबारी गुटबाजी चरम पर थी, ये घटना हुई। फर्रुखसियर जो है इसने सैयद बंधुओं की मदद से सत्ता पाई। अभी थोड़ी देर पहले बताया गया कि मुगल माल पर हमला उसने किसकी मदद से किया? इसी सैयद बंधुओं की मदद से। तो जब वो सत्ता में आया, जब वो बादशाह बने फर्रुखसियर, तो उन्होंने अब्दुल्ला खां को वजीर बना दिया, है ना, इसको वजीर बना दिए और इसको मीर बख्शी बना दिए। मीर बख्शी का मतलब होता है सेनापति या कहें सेना मंत्री। जब ये सत्ता में आए फर्रुखसियर, तो इन्होंने हिंदुस्तानी गुट की मदद प्राप्त की थी, अतः अब्दुल्ला खां जो सबसे बड़े सैयद थे उनको वजीर बनाया और छोटे भाई को मीर बख्शी बना दिया। दो चीजें की दरबारी गुटबाजी में। ठीक, अगला देखिए क्या होता है। ये दरबारी गुटबाजी तो चल ही रही थी, इसमें इस समय हिंदुस्तानी गुट आगे निकल चुका था। इसमें एक चीज और भी इनके समय जो महत्वपूर्ण घटना घटी थी वो ये थी कि 1717 की दस्तक भी इनके समय आई। फर्रुखसियर के समय 1717 की दस्तक की घटना होती है और इस दस्तक की घटना में यह बताया जाता है कि 1717 में ईस्ट इंडिया कंपनी का एक प्रतिनिधि मंडल मुगल दरबार आया था। ठीक, जो 1717 की घटना वो मैं बता रहा हूं। ईस्ट इंडिया कंपनी का एक प्रतिनिधि मंडल मुगल दरबार आया। इस मुगल दरबार में जो प्रतिनिधि मंडल आया था उस प्रतिनिधि मंडल का नेतृत्व कर रहे थे जॉन सुरमन, क्योंकि प्रतिनिधि मंडल में कुल चार सदस्य थे। इसको जान लीजिए, 1717 की दस्तखत। इसमें 1717 में ईस्ट इंडिया कंपनी का एक प्रतिनिधि मंडल मुगल दरबार आया जिसके कुल चार सदस्य थे। वे थे जॉन सुरमन, स्टीवेंसन, हैमिल्टन और ख्वाजा सेहुर्द, चार सदस्य थे। इसमें से जॉन सुरमन इस टीम का अध्यक्ष था, लीडर था, वही अगुवाई कर रहा था। स्टीवेंसन जो थे वो जहाज चालक थे, हैमिल्टन जो थे वो सर्जन थे और ख्वाजा सेहुर्द दुभाषिया थे।
जिस समय ये दरबार दौरे पर था, जिस समय ये प्रतिनिधिमंडल मुगल दरबार के दौरे पर था, ऐसे समय में फारूक सियर किसी असाध्य रोग से ग्रस्त थे। तो अभी अभी हमने बताया हैमिल्टन सर्जन थे, उन्होंने अपनी कुशल सर्जरी के द्वारा इस, इस बादशाह को ठीक कर दिया। कुशल सर्जरी के द्वारा बादशाह को ठीक कर दिया। तो जब ठीक कर दिया तो इससे प्रसन्न होकर बादशाह ने 1717 में इस टीम को दस्तक प्रदान किया, एक दस्तक दी, ठीक, दस्तक दिया। इस दस्तक में था क्या? दस्तक में था तीन हजार रुपए वार्षिक मुगल दरबार में, मुगल कोष में जमा करने के बदले ईस्ट इंडिया कंपनी के इस टीम को निर्बाध व्यापार का अधिकार दिया जाता है। इसे मुगल इतिहास में दस्तक बोला जाता है, 1717 की दस्तक। अब तो समझ में आ गई, ध्यान दीजिएगा, 1717 की दस्तक को ईस्ट इंडिया कंपनी के इतिहास में मैग्ना कार्टा कहा जाता है। क्यों? क्योंकि इस मैग्ना कार्टा को पाकर ही, इस दस्तक को पाकर ही लोग इतने ऊपर तक जा सके कि बहुत ज्यादा लाभ हुआ और वे इतने शक्तिशाली हुए कि अब भारत के राज्यों के बादशाहों, निजामों या यूं कहें नवाबों के मामले में हस्तक्षेप करने लगे और अंत में एक एक प्रांत पर अधिकार ही कर लिया। इसीलिए 1717 की दस्तक को ईस्ट इंडिया कंपनी के इतिहास में मैग्ना कार्टा कहा जाता है। ठीक, ये जान लीजिए। अब इसमें मैंने जो अभी अभी थोड़ी थोड़ी देर पहले आपको बताया 1717 की दस्तक, उसमें यही थी कि ईस्ट इंडिया कंपनी का प्रतिनिधिमंडल मुगल दरबार आया, है ना। तो ये मुगल दरबार आया तो इसमें सदस्य कितने थे? इसके सदस्य थे जॉन सुरमन, यही अध्यक्ष था जॉन सुरमन, है ना, ये अध्यक्ष था। ठीक, दूसरे थे, इनका नाम था स्टीवेंसन। ये स्टीवेंसन जो था, स्टीवेंसन जो था वो जहाज चालक था, है ना, जहाज चालक, यही जहाज को चलाकर ले आया था। ये जहाज चालक था, जहाज को चला के ले आया था। और एक थे इसमें हैमिल्टन, ये सर्जन थे। और चौथे जो थे इसमें ख्वाजा सेहुर्द, ये दुभाषिया थे, ये आर्मेनिया के निवासी थे और इनको हम दुभाषिया कह सकते हैं। ये फारसी और अंग्रेजी दोनों भाषाओं के जानकार थे, दुभाषिया है ना, फारसी भी जानते थे जो मुगलों की भाषा थी और अंग्रेजी भी जानते थे जो अंग्रेजों की भाषा थी। इसी नाते इसी व्यक्ति ने बादशाह से और इस टीम से वार्ता करवाई थी। किसने? ख्वाजा सेहुर्द ने। ठीक, हैमिल्टन ने कुशल सर्जरी की, तो हैमिल्टन की कुशल सर्जरी से बादशाह ठीक हुए, है ना। हैमिल्टन की सर्जरी से से बादशाह स्वस्थ हो गए और स्वस्थ होने पर 1717 की दस्तक दी। दस्तक दी। इसमें था क्या? तीन हजार रुपए जमा करने पर आपको बंगाल में निर्बाध व्यापार का अधिकार दिया जाएगा। इसी नाते इस 1717 की दस्तक को आखिरकार ईस्ट इंडिया कंपनी के इतिहास में मैग्ना कार्टा कहा गया। आप यहां लिख सकते हैं ये ईस्ट इंडिया कंपनी का मैग्ना कार्टा है, कंपनी का मैग्ना कार्टा कहा गया इसको। ये भी घटना घटी थी, है ना। आप यहां भी लिख सकते हैं ईस्ट इंडिया कंपनी का मैग्ना कार्टा, ये रहा आपके सामने एक तथ्य के रूप में। ठीक, नेक्स्ट देख लीजिए, सैयद बंधु का किंग मेकर के रूप में उभरना। एक तीसरा तथ्य इस समय आता है और वो है सैयद बंधुओं का किंग मेकर के रूप में उभरना। ये कैसे? जान लीजिए कि सैयद बंधु इस समय तक बहुत शक्तिशाली हो चुके थे और उनके प्रभाव के आगे अब बादशाह की भी नहीं चलती थी। कुछ स्थिति इस, इस कदर थी, ठीक, स्थिति इस कदर थी कि सैयद बंधुओं के प्रभाव के आगे बादशाह भी नाकाबिल थे, अर्थात बादशाह की भी नहीं चलती थी। ऐसी परिस्थिति में एक अजीब सी स्थिति काम करने लगी और वो थी कि आखिरकार बादशाह में और सैयद बंधुओं में मनमुटाव होने लगा। यहां पर सैयद बंधुओं में जब मनमुटाव हुआ तो सैयद बंधुओं ने 1919 में बादशाह की हत्या करवा दी। सैयद बंधु, है ना, मनमुटाव के कारण कारण 1719 में 19 में सैयद बंधुओं ने बादशाह की हत्या करवा दी। ठीक, ये भी हुआ। ये मुगल इतिहास का पहला घटना है, यह मुगल इतिहास की पहली घटना है, ये पहली घटना है जब किसी अमीर ने बादशाह की ही हत्या कर दी हो। ये मुगल इतिहास में पहली बार हुआ था। ध्यान रहे, फर्रुख सियर की 1719 में जब मृत्यु हो गई तो सैयद बंधुओं ने जिस शाहजादे को चाहा उसे बादशाह बना दिया, यानी जिस शाहजादे को चाहा उसे बादशाह बना दिया। एक तरह से किंग मेकर के रूप में उभर गए, है ना, एक तरह से किंग मेकर हो गए। और किंग मेकर कैसे हुए? क्योंकि क्योंकि इन्होंने यानी सैयद बंधुओं ने फारूक सियर सहित सहित रफीउद्दरजात, रफीउद्दौला, ये रफीउद्दौला शाहजहां द्वितीय हैं, है ना, इन्हें शाहजहां सेकंड कहा गया है। ठीक, रफीउद्दौला, और फिर उसके बाद नेक्स्ट ईयर मोहम्मद इब्राहिम, और अंत में रोशन अख्तर को सत्ता पर बिठाया। ये रोशन अख्तर जो थे यही शाह आलम के नाम से सत्ता पर, सॉरी मोहम्मद शाह, ये रोशन अख्तर जो थे ये आगे चल करके मोहम्मद शाह हुए। तो इतने लोगों को इन्होंने सत्ता में बिठाया था, इतने शाहजादों को, यानी फर्रुख सियर के बाद रफीउद्दरजात, रफीउद्दौला, नेक्स्ट ईयर मोहम्मद इब्राहिम, रोशन अख्तर यानी मोहम्मद शाह रंगीला, इतने लोगों को, इतने शाहजादों को इन्होंने बादशाह बनाया था। इसी कारण से ये लोग किंग मेकर कहे जाते हैं। फारूक सियर के समय की इतनी घटनाएं हुई, दरबारी गुटबाजी, सत्रह सत्रह की दस्तक और सैयद बंधुओं का किंग मेकर के रूप में उभरना, इतनी चीजें इनके समय में आई। ठीक, उसके बाद रोशन अख्तर जो थे मोहम्मद शाह रंगीला के नाम से शासन सत्ता में आए और उनके समय भी कुछ विचित्र सी घटनाएं घटती हैं। देखते हैं इनके नाम के आगे रंगीला जुड़ा होता है, तो आइए हम लोग देख लेते हैं कि मोहम्मद शाह रंगीला के समय क्या क्या घटनाएं घटती हैं। अभी हमने बताया मोहम्मद शाह रंगीला का नाम रोशन अख्तर, ये मूल नाम था। रोशन अख्तर ही मोहम्मद शाह रंगीला के नाम से सत्ता में आए। इसको भी खफी खां ने ये भी उपाधि दिया है, खफी खां द्वारा ही ये उपाधि दी गई। ठीक, रोशन अख्तर ये उपाधि इनकी जो है रंगीला, इसी नाते मोहम्मद शाह रंगीला कहलाए, उपाधि रंगीला की है। जो प्रमुख प्रमुख घटनाएं हुई उसमें देख लीजिए क्या क्या चीजें हुई। पहला हुआ जजिया कर समाप्त होना। छात्रों, जजिया कर का इतिहास बड़ा लंबा चौड़ा है इस देश में। मैंने ऑफलाइन क्लास पढ़ाते समय किसी समय लोगों को बताया है, आपको भी बता देता हूं जल्दी जल्दी में। जब अरबों का 712 में सिंध पर आक्रमण हुआ तो मोहम्मद बिन कासिम ने पहली बार सिंध के राजा दाहिर को परास्त कर उनके साम्राज्य पर अधिकार किया और पहली बार सिंध की जनता से 712 में जजिया वसूला। उसके बाद फिर इसका विस्तार होता रहा और इसे आगे चल करके यूं कहें फिरोज शाह तुगलक, फिरोज शाह तुगलक ने जो है ब्राह्मणों पर भी लगा दिया। इसके पहले ब्राह्मणों, सन्यासियों, स्त्रियों, बच्चों, बूढ़ों और अपंगों पर इसे नहीं लगाया जाता था, लेकिन इस्लाम धर्म के प्रसार के उत्साह में इस, इस फिरोज शाह तुगलक ने ब्राह्मणों पर भी इसे लगा दिया। आगे चल करके अकबर ने 1564 में इसे वापस ले लिया, लेकिन फिर जहांगीर शाहजहां के बाद फिर ये चलने लगी और थोड़ी बहुत चलती रही, हालांकि वो शिथिल रहा है मामला, लेकिन औरंगजेब ने इसे फिर विधिवत जैसे पहले लगता था उसी तरह सोलह सौ उन्यासी में लगा दिया औरंगजेब ने, और ये कभी वापस होती रही, कभी आती जाती रही। ये जजिया कर एक अतिरिक्त कर था जो गैर मुसलमानों से लिया जाता था। इसी जजिया कर को मोहम्मद शाह रंगीला ने पूरी तरह से समाप्त कर दिया 1720 में। एक काम किया उन्होंने, ठीक। दूसरा देखिए, मोहम्मद शाह रंगीला क्योंकि रंगीले राजा कहलाते थे, इनके शासनकाल में दरबार में हमेशा रंगारंग कार्यक्रम होते थे। ये स्त्रियों, वेश्याओं, थर्ड जेंडर से हमेशा घिरे रहते थे। राजकाज पर ज्यादा ध्यान न देकर के हमेशा रंगारंग कार्यक्रम भी होता था, लोग नाचते ही थे, इसी नाते तो रंगीले राजा कहलाए। शासन सत्ता पर विशेष ध्यान नहीं देते थे। इस कारण से साम्राज्य विघटित होने लगा, है ना, साम्राज्य का विघटन हो गया, यानी प्रत्येक राज्यों ने अपने अलगाव की मांग कर दिया और वे अलग हो गए, साम्राज्य का विघटन हो गया। और दिल्ली से अलग होने वालों में होने वालों में अवध पहला राज्य था। ठीक, साम्राज्य का विघटन हो गया, दिल्ली से अलग होने वालों में ये पहला राज्य था। इसके बाद हैदराबाद, फिर उसके बाद आगे देखें बंगाल, आगे इसी तरह से देखिए सिख, रुहेल, राजपुताना, जाट सभी मुगलों से अलग हो गए। यानी मोहम्मद शाह रंगीला तक आते आते मुगल साम्राज्य विकसित हो गया। सादत अली खान ने फैजाबाद को राजधानी बनाकर अपने आप को अलग कर लिया। निजामुल मुल्क उर्फ चिन किलिज खान ने स्वयं को अलग कर दिया और हैदराबाद में निजाम निजामशाही की स्थापना की। बंगाल में भी अलगाव हो गया और आखिरकार मुर्शिद कुली खान ने स्वयं को अलग कर लिया। इसी तरह सिख इनसे अलग हो गए जो कभी कभी साथ में रहते थे। आखिरकार लड़ाई भिड़ाई होने लगी। रोहेलखंड के बंगस पठान भी अलग हो गए, राजपुताने सब अलग हो गए, जाट भरतपुर के भी इनसे अलग हो गए। इस प्रकार मुगल साम्राज्य का विघटन हो गया। एक बहुत बड़ी घटना थी जो सार्वभौम भारतवर्षीय मुगल साम्राज्य था, मोहम्मद शाह रंगीला तक आते आते शासन सत्ता शिथिल पड़ जाने के नाते इनसे अलग हो गया। और अगला देखते हैं नादिर शाह का आक्रमण। ये नादिर शाह का आक्रमण देख लीजिए किस तरह से होता है। आखिरकार स्थिति ऐसी भी आई कि मुगलों को कमजोर जानकर, कि मुगल इतने कमजोर हैं कि वे अब विदेशियों का मुकाबला नहीं कर सकते, ऐसा कमजोर जानकर आखिरकार नादिर शाह के जो ईरान के शहंशाह थे उन्होंने भारत पर आक्रमण कर दिया। ये नादिर शाह का आक्रमण जो है वो बहुत बड़ी घटना थी मुगल साम्राज्य के लिए, बहुत बड़ी घटना थी वो। आखिर मुगल साम्राज्य जो लड़खड़ा रहा था वो बुरी तरह से गिरकर ध्वस्त हो गया। नादिर शाह ने सत्रह सौ उनतालीस में भारत पर आक्रमण किया। समय सत्रह सौ उनतालीस इसने भारत पर आक्रमण किया। जिस समय नादिर शाह ने भारत पर आक्रमण किया, ललचाई दृष्टि से मुगल साम्राज्य एक धनी साम्राज्य था, उसको लूटने के लिए आक्रमण किया था। जिस समय इस धनी साम्राज्य पर आक्रमण किया, उसकी ललचाई दृष्टि भारत की तरफ आई। उस समय मुगल अभी नाच रहे थे दरबार में, हाँ रंगारंग कार्यक्रम चल रहा था। इन परिस्थितियों में यहां हमला हुआ। जल्दबाजी में मोहम्मद शाह रंगीला ने अपने कुछ सेनापतियों और अस्सी हजार की सेना उसके मुकाबले के लिए भेजी। कमरुद्दीन खान, खान दौरान, सादत अली खान, निजामुल मुल्क और चिन किलिज खान, ये सभी लोग मिलकर के उससे लड़ने गए। लेकिन करनाल में हुई महज तीन घंटे की लड़ाई में सत्रह सौ उनतालीस में नादिर शाह ने मुगलों को परास्त कर दिया, है ना। परिणाम क्या रहा? परिणाम रहा मुगल परास्त हुए, मुगल परास्त हुए। और परास्त होने के बाद संधि वार्ता चली। चिनकिलिज खान ने 50 लाख रुपए युद्ध हर्जाना देकर के उन्हें वापस जाने के लिए मना लिया था। इससे खुश होकर के मोहम्मद शाह रंगीला ने चिनकिलिज खां को मुगल साम्राज्य का वजीर बना दिया। लेकिन यह बात सादत अली खां को बुरी लग गई, जो अवध के नवाब थे। उन्होंने अलग से जाकर के नादिर शाह से मुलाकात की और कहा, हुजूर अगर आप दिल्ली पर आक्रमण करें तो दिल्ली पर आक्रमण करके आपको लाख नहीं करोड़ों मिलेगी, 50 करोड़ पा सकते हैं हुजूर। इस बात को मान लिया, क्योंकि लालची आदमी था ही, उसने दिल्ली पर आक्रमण कर दिया, बादशाह को बंदी बना लिया, अन्य सभी लोगों को बंदी बनाया। खान दौरान कमरुद्दीन खान बेचारे युद्ध में मारे गए। और जब वो दिल्ली आया तो दिल्ली में कहीं अफवाह फैल गई कि नादिर शाह की मृत्यु हो गई और दिल्ली की कुछ जनता ने उसके कुछ सैनिकों को मार दिया। और तो इसका बदला उसने इतना भयंकर लिया कि उसने दिल्ली में कत्लेआम का आदेश दिया और कत्लेआम के आदेश के बाद दिल्ली की 20,000 जनता कुछ ही समय में मार डाली गई। इस भयंकर नरसंहार को देखकर आखिरकार बादशाह का दिल पसीज गया और वे एक तरह से अंदर ही अंदर टूट गए। खड़े खड़े वही नादिर शाह का पैर पकड़ लिया कि हुजूर मेरे सामने मेरी जनता को मत मारिए, आप अगर चाहते हैं हुजूर तो मेरा सर कलम कर दीजिए, सर आपके सामने है, लेकिन जनता को मत मारिए। नादिर शाह को भी थोड़ी दया आई, उसने कहा हुजूर आपको छोड़ तो दिया जाएगा बादशाह आजम, लेकिन तब शर्त यह है कि मैं आपके साम्राज्य को लूटूंगा। उन्होंने कहा पूरा दिल्ली लूट लीजिए लेकिन जनता को छोड़ दीजिए। मुगल महल की लूट हुई। मुगल महल के लूट में करोड़ों रुपए के हीरे जवाहरात, संगीत विद्या की एक पुस्तक और तख्त ए ताउस, कोहिनूर हीरा, सब कुछ उसने लूट लिया। क्या क्या मैंने बताया? ठीक, ये मुगल साम्राज्य परास्त हुए और दिल्ली की लूट में नादिर शाह ने करोड़ों रुपए के हीरे जवाहरात, करोड़ों रुपए के हीरे और क्या, संगीत विद्या की पुस्तक, संगीत की एक पुस्तक और क्या लिया, तख्त ए ताउस, इसे शाहजहां ने बनवाया था। शाहजहां ने इसे 1 करोड़ रुपए की लागत से बेबादल खान नाम के एक कारीगर से, जो ईरान का एक बेहतरीन जौहरी था, उससे बनवाया था। मुगल राजगद्दी की स्थापना उसने करवाई थी। तो तख्त ताउस भी ये ले गया और कोहिनूर हीरा ईरान ले गया।
है ना, इतनी चीजें वो ले गया। क्वेश्चन आता है कि तख्ते ताउस पर बैठने वाला अंतिम बादशाह कौन था? यही मोहम्मद शाह रंगीला अंतिम बादशाह जो तख्ते ताउस पर बैठे थे। इस प्रकार इस नादिर शाह के आक्रमण ने मुगल साम्राज्य को बहुत बड़ी चोट पहुंचाई, उसे खोखला कर दिया, लूट लिया पूरी तरह से और लूट कर को ईरान चला गया। यद्यपि उसने बादशाहियत मोहम्मद शाह रंगीला को वापस कर दिया, लेकिन इस वापसी के बाद वास्तव में मुगल फिर कभी ठीक से खड़े नहीं हो सके। इन परिस्थितियों में 1748 में मोहम्मद शाह रंगीला की मृत्यु हो गई और उसके बाद उनके पुत्र अहमद शाह सत्ता में आए। देखते हैं अगला घटनाक्रम। अहमद शाह 1748 यानी अपने पिता मोहम्मद शाह रंगीला के बाद सत्ता में आए, बादशाह बने। इनके समय की प्रमुख घटना कुछ विशेष नहीं, क्योंकि ये जो इनके समय में अब्दाली का मुगल साम्राज्य पर पांच बार हमला हुआ। अब आप कहेंगे ये अब्दाली कौन है? अरे अहमद शाह अब्दाली है ना। अब्दाली मतलब कौन? अहमद शाह अब्दाली। ये अहमद शाह अब्दाली का भारत पर पांच बार हमला हुआ। ये अहमद शाह अब्दाली आए सत्ता में कैसे? सत्रह सौ उनतालीस में नादिर का आक्रमण हुआ था और सत्रह सौ सैतालीस में उसकी मृत्यु हो गई। उसके मर जाने के बाद पूरी सत्ता का दावेदार बन गया अहमद शाह अब्दाली। इसे नादिर शाह बहुत मानता था, उसे दुर्रे दुर्रानी कहता था। दुर्रे दुर्रानी का मतलब युग का मोती बोलता था इसको। और इसने पूरी सत्ता पर अधिकार कर लिया। इसने आधुनिक अफगान राज्य की स्थापना की और इसी ने भारत पर सात बार हमला किया था। उसमें से दो बार हमला मोहम्मद शाह रंगीला के समय हुआ था और पांच बार हमला अहमद शाह अब्दाली के सॉरी अहमद शाह के समय हुआ। यानी मुगल बादशाह अहमद शाह के समय अफगान अहमद शाह अब्दाली ने ही हमला किया, पांच बार हमला किया, प्रत्येक बार मुगल बादशाह हार गए। इनके समय की यही बड़ी उपलब्धि है। उसके बाद सत्रह सौ चौवन में इनकी मृत्यु हो गई और इनके तुरंत बाद सत्ता में आए आलमगीर शाह। आलमगीर शाह का शासनकाल सत्रह सौ चौवन से सत्रह सौ उनसठ यानी सत्रह सौ सत्तावन ईस्वी में आता है। इसी आलमगीर शाह के बादशाहत के शासनकाल में यानी आलमगीर शाह के शासनकाल में अंग्रेजों ने सत्रह सौ सत्तावन के प्लासी के युद्ध में बंगाल के नवाब को पूरी तरह से परास्त कर उनकी सत्ता पर अधिकार कर लिया और वहां अपनी कठपुतली बिठाने लगे। यानी पूछा जाए सत्रह सौ सत्तावन के प्लासी के युद्ध की घटना के समय मुगल बादशाह कौन था, तो आप बड़े आसानी से कह सकते हैं कि आलमगीर शाह उसमें मुगल बादशाह हुआ करते थे। ठीक, सत्रह सौ सत्तावन की घटना जो प्लासी के युद्ध है, ये आपको बंगाल के नवाब और और अंग्रेजों की जो सत्ता उसमें पूरा पढ़ाया भी जाएगा, इसलिए यहाँ आपको यहाँ संकेत में ही बताया जा रहा है। नेक्स्ट में हम लोग देखते हैं अगली घटना है शाह आलम की। शाह आलम सत्रह सौ उनसठ से अठारह सौ छह बड़े लंबे शासनकाल इनके सत्ता के दौरान, लेकिन घटनाएं भी इनके समय ज्यादा से ज्यादा घटी। शाह आलम जिस समय इनके पिता की मृत्यु हुई, आलमगीर शाह किस समय बिहार में थे, और इनके वजीर गाजीउद्दीन ने इनको दिल्ली में घुसने नहीं दिया था। बाद में इन्होंने तमाम वजीरों की मदद से दिल्ली में एंट्री पाई। इनका मूल नाम था अली गौहर। अली गौहर सत्ता में आए तो इनके समय की घटनाएं देखिए, बहुत ज्यादा लंबा शासनकाल भी है तो घटनाएं भी बहुत ज्यादा हुई हैं। पानीपत का तृतीय युद्ध इसी बादशाह के शासनकाल में हुआ 1761 में। आप लोगों ने पानीपत फिल्म देखी होगी, उसमें किस तरह से अहमद शाह अब्दाली मराठों की तरफ से सेना का नेतृत्व करने वाले सदाशिवराव भाऊ, जो माधव, जो मराठा पेशवा के भाई हुआ करते थे, छोटे भाई थे, उन्हें बुरी तरह से परास्त कर दिया। मराठों का एक तरह से शक्ति कुचल दिया। यद्यपि बाद में वे फिर उठ खड़े हुए थे, लेकिन फिर भी तीसरे युद्ध की जो घटना पानीपत की होती है वो 1761 में इसी शाह आलम के समय हुई थी। पानीपत का तीन युद्ध हुआ है। इस तीन युद्ध में 1526 में पानीपत की पहली लड़ाई हुई, जो बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच हुई थी। इब्राहिम लोदी अंतिम नब, अंतिम सुल्तान कहे जा सकते हैं और मुगल साम्राज्य के संस्थापक थे इब्राहिम लोदी और को हराने वाले बाबर। दोनों लोगों के बीच जो युद्ध हुई उस घटना को अगर हम स्मरण में लाएं तो पानीपत की पहली लड़ाई थी। ज्यादा नहीं, इसके दो दशक बाद ही पानीपत की दूसरी लड़ाई 1556 में हुई। ये अकबर के वजीर, उनके संरक्षक बैरम खान और हेमचंद्र हेमू के बीच हुई दूसरी लड़ाई। और पानीपत की तीसरी लड़ाई लगभग पौने दो सौ साल बाद हुई 1761 में, और उसी जगह पर लड़ी गई, लेकिन यह मराठों और अफगानों के बीच लड़ी गई पानीपत की तीसरी युद्ध। आइए देखते हैं दूसरी जो घटना है, बक्सर का युद्ध 1764, यह भी इन्हीं के समय हुआ। कैसे? मैंने बताया था 1757 की जो प्लासी की युद्ध हुई थी उसमें क्लाइव ने बंगाल के नवाब सिराजुद्दौला को परास्त किया था। ठीक, अब वो बंगाल में जम गए थे, लेकिन शाह आलम के आते आते यहां बक्सर का 1764 का युद्ध हुआ। क्यों, ये जान लीजिए, क्योंकि इस समय और ये जो अंग्रेज होते थे ना, ये लोग अपना कठपुतली नवाब वहां बैठाते थे। तो सिराजुद्दौला को परास्त करके उन लोगों ने मीर जाफर को सत्ता में लाया, और जब उनसे बात नहीं बनी तो उनके दामाद मीर कासिम को सत्ता में बिठा दिया, और जब मीर कासिम भी उनकी बात नहीं माने तो उनको भी भगा दिया। तो ये भागते भागते लखनऊ आए और यहीं पर सैनिक गठबंधन बना। इसमें अवध के नवाब शुजाउद्दौला, मुगल बादशाह शाह आलम और मीर कासिम तीनों लोग सेना सजाकर बंगाल पर हमला किए, लेकिन उधर से अंग्रेजों को पता चल चुका था। दोनों के बीच लड़ाई हुई और वो दोनों के बीच लड़ाई कहाँ हुई? बक्सर में। 1764 के युद्ध में आखिर अंग्रेजों की तरफ से मुकाबला करते हुए हेक्टर मुनरो ने इस तीनों सेनापतियों को बुरी तरह से परास्त कर दिया। ये लोग भाग खड़े हुए, अर्थात बक्सर के युद्ध की घटना शाह आलम के समय हुई।
इसी समय शाह आलम गिरफ्तार कर लिए गए। अंग्रेजों ने उन्हें कोई नुकसान तो नहीं पहुंचाया, लेकिन इलाहाबाद के किले में उनको बंद कर दिया। और इन्हीं के समय, इन्हीं से ही इलाहाबाद की संधि भी हुई सत्रह सौ पैंसठ में। और इसी संधि में शाह आलम ने बंगाल, बिहार और उड़ीसा, उड़ीसा की दीवानी अंग्रेजों को प्रदान कर दी, है ना, अंग्रेजों को दे दी थी। इसी में ये चीजें आपको बाद में पढ़ाई जाएंगी, बताई भी जाएंगी। और दूसरा देखते हैं दिल्ली पर अंग्रेजों का अधिकार। ठीक, अठारह सौ तीन में ऐसी घटना घटती है, ठीक, जब लॉर्ड लेक नाम के सेनापति ने दिल्ली पर अधिकार कर लिया। ठीक है, इन्हीं के समय अधिकार कर लिया। और आप यूं जान लीजिए अठारह सौ छह में मुगल बादशाह शाह आलम का एक लंबा कार्यकाल खत्म हो गया। उनके एक अधिकारी ने ही उनकी हत्या कर दी। इस प्रकार शाह आलम का शासनकाल भी समाप्त हो गया। तो इतनी घटना आपके सामने है। पानीपत की तीसरी लड़ाई इन्हीं के समय, बक्सर की लड़ाई सत्रह सौ चौसठ इन्हीं के समय, इलाहाबाद की संधि इन्हीं के समय, और अंग्रेजों का दिल्ली पर अधिकार भी शाह आलम के समय हुआ। इस प्रकार अठारह सौ छह में शाह आलम की मृत्यु हो गई तो अकबर द्वितीय उनके पुत्र जो थे वो सत्ता में आए। और अकबर द्वितीय अंग्रेजों के पेंशनर बादशाह थे, पेंशन पाते थे। ठीक, इनके समय की जो बड़ी घटना है, क्योंकि पेंशन कम पड़ रही थी इसलिए इन्होंने बंगाल के एक महान बुद्धिजीवी राजा राम मोहन राय, जो भारतीय नवजागरण के पिता कहे जाते हैं, ये राजा राम मोहन राय है ना, ये नवजागरण के पिता हैं, भारतीय नवजागरण के पिता, इन्हें बुलाया और के इन्हें राजा राम मोहन राय को राजा की उपाधि दी, है ना। इन्हें अकबर सेकंड ने राजा की उपाधि दी और राजा की उपाधि देने के बाद उन्हें इंग्लैंड भेजा कि जाकर आप इंग्लैंड के राजा से हमारी पेंशन बढ़वाने के मुद्दे पर बात कीजिएगा। लेकिन अभी राजा राम मोहन राय ब्रिस्टल नाम के शहर में ठहरे हुए थे। हृदय गति रुकने से अठारह सौ तैंतीस में राजा राम मोहन राय की मौत हो गई। ये घटना अकबर द्वितीय के समय घटी थी। एक और भी घटना इनके समय घटी, मुगल सिक्के का प्रचलन बंद हो गया। इन्हीं के समय मुगल सिक्कों का प्रचलन बंद हो गया। अठारह सौ सैंतीस में इस बादशाह अकबर द्वितीय की मृत्यु हो गई और इनके बाद इनके पुत्र सत्ता में आए और उनका नाम था बहादुर शाह जफर। ये देखिए, जफर यानी एक बड़े अच्छे शायर थे, बहुत अच्छी शायरी करते थे, अच्छी कविताएं लिखते थे, इसी नाते इनके नाम के आगे जोड़ा गया है जफर, है ना, बहादुर शाह जफर। ये अठारह सौ सैंतीस से अठारह सौ सत्तावन तक सत्ता में रहे, बीस साल तक इन्होंने शासन किया, लेकिन ये वास्तव में नाम मात्र के शासक थे, एक प्रतीक रूप में शासक थे। सारी शासन सत्ता अंग्रेजों के हाथ थी, केवल मुगल बादशाह अब शासन सत्ता के रूप में प्रतीक रूप में पड़ा था, अब इसके अधिकार क्षेत्र में कुछ नहीं था। लेकिन घटना इनके समय क्या घटी, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति हो गई। ध्यान दीजिएगा डियर स्टूडेंट कि इसी समय मंगल पांडे की घटना बंगाल में घटी और उसमें यद्यप मंगल पांडे को फांसी दे दी गई, लेकिन फिर घटना घटित हो गई मेरठ छावनी से। मेरठ छावनी से सैनिकों ने अपने अधिकारियों को मारकर दिल्ली कूच किया, मुगल बादशाह बहादुर शाह जफर को शहंशाह हिंदुस्तान बना दिया और अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का नेता बना दिया। बाद में जब अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के दमन का कार्य अंग्रेजों ने शुरू किया तो निकलसन और हडसन ने इस क्रांतिकारी सेना को मुगल बादशाह बहादुर शाह जफर समेत परास्त कर दिया और परास्त कर दिए जाने के बाद बहादुर शाह जफर को हुमायूं के मकबरे से गिरफ्तार कर लिया, उन पर मुकदमा चलाया गया और उन्हें बर्मा के रंगून जेल भेज दिया गया, है ना। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति हुई और मुगल साम्राज्य का पतन हो गया। क्यों? क्योंकि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का नेतृत्व करने के कारण इन्होंने अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का नेतृत्व किया था, तो नेतृत्व करने के कारण इन्हें बर्मा के रंगून जेल भेज दिया गया और वहीं पर इनकी अठारह सौ बासठ में मृत्यु हो गई तथा वहीं पर अठारह सौ बासठ में इनकी मृत्यु हो गई, इनकी मौत हो गई और मौत हो जाने के बाद मुगल साम्राज्य का पतन हो गया, भारत से पतन। ये इनके पतन के बाद वास्तव में अंग्रेजों ने पूरी तरह से भारत पर अधिकार कर लिया।
और पूरा का पूरा मुगल साम्राज्य ध्वस्त हो गया। उत्तरवर्ती मुगल का, का ये साम्राज्य आपके लिए इसी नाते इंपॉर्टेंट है क्योंकि इन्हीं मुगलों के समय कमजोर सत्ता का लाभ उठाकर अंग्रेज हमारे देश पर कब्जा जमा ले गए और पूरी तरह से हम अब अंग्रेजों के अधीन हो चुके थे। इसके पूरे जिम्मेदार उत्तरवर्ती मुगल काल के लोग हैं। डियर स्टूडेंट, आज इतना ही। नेक्स्ट चैप्टर यूरोपीय कंपनियों का भारत आगमन हम आपको इसके आगे बताएंगे। हाँ, हम एक बार फिर आपसे कहना चाहेंगे, अगर आप PCS लोअर या समीक्षाधिकारी स्तर का पढ़ना चाहते हैं तो उसका बैच हम चलाएंगे और उसमें आप वो चैनल खरीद सकते हैं TheScholar का। अभी जो ये आप पढ़ रहे हैं ये हम आपके क्लास की चीज़ें पढ़ा रहे हैं और आप SSC स्तर के क्लास की फीस सर के यहाँ जमा किए हैं और इसी नाते हम आपका वही स्तर यहाँ पर दे पा रहे हैं। नेक्स्ट आप जैसा भी चाहेंगे हम आपके लिए उस स्तर पर भी और इस स्तर पर भी दोनों स्थितियों में प्रस्तुत हैं। थैंक यू क्लास, आज बस इतना ही।